क्वेश्चन कर रहा है कि ए बी सी एक सम समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है। ए बी बी जो है 90 डिग्री है। ए बी बारह सेंटीमीटर दिया गया है। ये है बी, ये है सी और ये है, ये बारह है तो ये भी बारह होगा। ये हो जाए टू रूट बारह हो जाएगा, सॉरी बारह रूट टू हो जाएगा ए सी। अब यहाँ पर बोला गया है कि इसमें अंकित एक वृत्त है जो कि त्रिभुज का अंदर एक वृत्त है, इसका त्रिज्या ज्ञात करना है। इसका त्रिज्या होता है पी प्लस बी माइनस का एच बाई टू। पी कितना है, पी कितना है, परपेंडिकुलर बारह है, बेस भी बारह है, तो बारह प्लस बारह कितना है चौबीस, माइनस बारह करेंगे तो हो जाएगा कितना आपका बारह रूट दो हो जाएगा ये चौबीस और माइनस का क्या हो जाएगा बारह रूट टू, यही होगा। चौबीस का माइनस का बारह रूट टू हो जाएगा, बटा में टू कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा बारह छः, तो हो जाएगा कितना आपका बारह माइनस छः रूट टू हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन में कर कि ए बी सी के परिगत वृत्त यानी कि जो परिवृत्त है, जो सरकम सरकम सर्कल है, उसका अनुपात बताना है जो यहाँ से यहाँ तक आएगा। तो उसका जो रेडियस होता है कितना होता है, कर्ण के आधा होता है। जो ये कर्ण आपको दिखाई दे रहा है इसका आधा होता है, तो बारह रूट बारह रूट दो है तो ये कितना हो जाएगा छः रूट दो हो जाएगा। और छः से ये कटा देंगे तो ये कटेगा दो, ये कटेगा वन बार में, तो ये कितना हो जाएगा आपका दो माइनस का दो माइनस का root two into root two हो जाएगा। दो माइनस का root two into root two हो जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। जब भी आपको कोई राइट एंगल ट्रायंगल दिया रहे, राइट एंगल isosceles triangle दिया, राइट एंगल isosceles triangle दिया रहे जिसके अंदर कोई सर्किल हो, तो उस केस में क्या होता है कि इनके इसके अंदर वृत्त का जो त्रिज्या होती है, जो रेडियस होता है, रेडियस होता है वो हमेशा P plus B minus H यानी परपेंडिकुलर प्लस बेस माइनस का हाइपोटेनस के बराबर होता है। ये होता है कब, जब इस तरीके से सर्किल दिया रहे। सरकम सर्किल का रेडियस बोले यानी कि जो ऊपर से सर्किल बना है उसमें रेडियस उसका पूछे, तो हमेशा जो कर्ण है त्रिभुज का, जो राइट एंगल isosceles triangle का जो कर्ण है यानी कि हाइपोटेनस है, इसका आधा होता है यानी कि एच बटा में टू होता है। क्या एच बटा में टू होता है। इस कंसेप्ट को आप ध्यान में रखिएगा।